हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Exam Is On पे। तो फिर से मैं हाजिर हूँ 27 मार्च 2021 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। शनिवार की हमारी वीडियो पेंडिंग रह गई थी, जिसको मैं आज संडे को अपलोड कर रहा हूँ। और आप सभी को पता है संडे को हमारी वीडियो अपलोड नहीं होती है, उसके बाद मंडे को होली पड़ रही है, तो दो दिनों का गैप रहेगा। उसके बाद मंगलवार से हम लोग मॉर्निंग में सिक्स ए एम को वीडियो अपलोड कर दिया करेंगे, जैसे हम लोग पहले से कर रहे थे। आप कंप्लीट वीडियो ध्यान से देखिए, क्योंकि लास्ट में आपको दो क्वेश्चंस के जवाब देने हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, इंडियन ओवरसीज बैंक इसका हेडक्वार्टर किस शहर में स्थित है? तो इंडियन ओवरसीज बैंक इसका हेडक्वार्टर है चेन्नई में। कहाँ पे है? चेन्नई में। चर्चा में इसलिए है क्योंकि इंडियन ओवरसीज बैंक द्वारा एक सेविंग अकाउंट लॉन्च किया गया है, जिसका नाम है आई ओ बी ट्रेंडी। क्या नाम है? I O B trendy. I O B trendy सिर्फ मिलेनियल पॉपुलेशन के लिए है। इसमें उन लोगों का सेविंग अकाउंट ओपन किया जाएगा जिनकी एज 21 ईयर से लेकर 38 ईयर तक की है। स्टार्टिंग में यानी अकाउंट ओपन करने के लिए आपको कोई भी फीस नहीं पे करनी है, लेकिन अकाउंट मेंटेन करने के लिए आपको मंथली एवरेज मेंटेन करना होगा। तो recently I O B trendy launch किया है इंडियन ओवरसीज बैंक ने। मिलेनियल पॉपुलेशन के लिए ये सेविंग अकाउंट है। बात करें इंडियन ओवरसीज बैंक की, तो फरवरी 1937 में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर है चेन्नई में और सीईओ कौन है? Partha Pratim Sen Gupta. Next question है, एक बुक है माई एक्सपेरिमेंट्स विद साइलेंस, ये बुक किसने लिखी है? तो माई एक्सपेरिमेंट्स विद साइलेंस ये बुक लिखी है समीर सोनी ने। किसने? समीर सोनी। ये देख लीजिए, जाने माने फिल्म एक्टर समीर सोनी, इनके द्वारा एक बुक लिखी गई है माई एक्सपेरिमेंट्स विद साइलेंस। ये बुक पब्लिश कौन करेगा? तो ओम बुक्स पब्लिक करेगा इसको। My experiment with silence book किसकी है? समीर सोनी की। इस बुक में इन्होंने ये बताया है कि अपनी जो इनर डिमांड्स हैं उनसे इन्होंने कैसे समझौता किया अपने स्ट्रगल के दौरान। तो याद रखिएगा माई एक्सपेरिमेंट्स विद साइलेंस ये बुक लिखी है समीर सोनी, जो कि खुद एक एक्टर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा जो प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर हैं के विजय राघवन, इनका कार्यकाल एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है। आपको बताना है प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर की पोस्ट इंडिया में कब क्रिएट हुई थी? तो 1999 में। कब? 1999 में प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर की पोस्ट इंडिया में क्रिएट हुई थी। चर्चा में क्यों है? ये हैं आपके के विजय राघवन, वर्तमान में इंडिया के प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर यानी मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार हैं। इनका जो टर्म है वो एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है। पहले क्या हो रहा था, 2021 में ये समाप्त हो रहा था इनका टर्म अप्रैल 2021 में, लेकिन अब 2022 में समाप्त होगा।
प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर, प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार, ये पोस्ट बनी थी 1999 में, जब अटल बिहारी वाजपेयी जी की गवर्नमेंट थी तब बनी थी। जब ये पोस्ट बनी थी तब कैबिनेट रैंक दी जाती थी प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर को। और इंडिया के फर्स्ट प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर कौन थे? एपीजे अब्दुल कलाम। लेकिन वर्तमान में जो प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर की पोस्ट है ये मात्र सेक्रेटरी लेवल की है। और वर्तमान में इंडिया के प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर हैं कौन? के विजय राघवन, जिनकी टर्म एक्सटेंड कर दी गई है एक वर्ष के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उड़ान स्कीम के तहत रिसेंटली कुर्नूल एयरपोर्ट को किसने इनॉग्रेट किया है? तो कुर्नूल एयरपोर्ट इसको इनॉग्रेट किया है हरदीप सिंह पुरी ने। किसने? हरदीप सिंह पुरी। ये देख लीजिए, रिसेंटली आंध्र प्रदेश में कुर्नूल एयरपोर्ट को हरदीप सिंह पुरी ने इनॉग्रेट किया है, जो कि मिनिस्टर ऑफ सिविल एविएशन है, या फिर ये कह सकते हैं सिविल एविएशन मिनिस्ट्री का इंडिपेंडेंट चार्ज है हरदीप सिंह पुरी के पास। उन्होंने कुर्नूल एयरपोर्ट को इनॉग्रेट किया है। उड़ान स्कीम के तहत अब तक आंध्र प्रदेश में सिक्स एयरपोर्ट डेवलप किए जा चुके हैं। ये कुर्नूल एयरपोर्ट छठवां एयरपोर्ट है आंध्र प्रदेश का। उसके अलावा आपको पांच ये रटने की जरूरत नहीं है, बस इतना याद रखिए रिसेंटली कुर्नूल एयरपोर्ट को आंध्र प्रदेश में हरदीप सिंह पुरी ने इनॉग्रेट किया है, जो कि आंध्र प्रदेश का सिक्स एयरपोर्ट है। उड़ान स्कीम, उड़े देश का आम नागरिक, ये एक रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम है, यानी R C S, ministry of civil aviation द्वारा दो हज़ार सोलह में लॉन्च की थी। दस वर्षों के लिए ये स्कीम इंप्लीमेंट की जा रही है। आंध्र प्रदेश रिसेंटली इसलिए भी चर्चा में था क्योंकि एनिमल्स के लिए इंडिया की पहली government run mobile ambulance network किसने लॉन्च किया था? आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने लॉन्च किया था। ये हम लोग पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently airport authority of India इसके नए चेयरमैन कौन अपॉइंट किए गए हैं? तो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया इसके नए चेयरमैन बने हैं संजीव कुमार। कौन बने हैं? संजीव कुमार। ये देख लीजिए, ये हैं संजीव कुमार। इनको एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण, हिंदी काफ़ी टफ है, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का नया चेयरमैन बनाया गया है संजीव कुमार को। Airport authority of India ministry of civil aviation के तहत कार्य करती है। अभी तक इसके अंतरिम चेयरमैन थे अरविंद सिंह। अब इनको रिप्लेस कौन करेगा? संजीव कुमार, याद रखिएगा। संजीव कुमार 1993 बैच के महाराष्ट्र कैडर के आईएएस ऑफिसर हैं। अब ये एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के नए चेयरमैन होंगे। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की बात करें, मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के तहत कार्य करता है। 1995 में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर कहाँ है? दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेंट्रल स्क्रूटनी सेंटर सीएससी और investor education and protection fund authority यानी आईईपीएफए, ये दोनों मोबाइल ऐप किसने लॉन्च किए हैं? तो निर्मला सीतारमण जी ने सीएससी और आईईपीएफए मोबाइल ऐप लॉन्च किए हैं। ये देख लीजिए, ये कॉर्पोरेट अफेयर्स मिनिस्टर हैं निर्मला सीतारमण जी, साथ ही साथ फिनांस मिनिस्टर भी हैं। इन्होंने सीएससी और आईईपीएफए मोबाइल ऐप लॉन्च किए हैं।
दोनों मोबाइल ऐप का मेन पर्पज है फिनेंशियल लिटरेसी को प्रमोट करना। साथ ही साथ आप ये भी कह सकते हैं कि कॉर्पोरेट अफेयर्स ने, कॉर्पोरेट अफेयर्स मिनिस्ट्री ने जो दो मोबाइल ऐप लॉन्च किए हैं उनका मेन पर्पज है प्राइम मिनिस्टर के डिजिटली एम्पावर्ड इंडिया विजन को सार्थक करना। ये जो C S C mobile app है ये कॉर्पोरेट जो कंपनीज होती हैं उनके द्वारा जो भी एप्लीकेशंस दिए जाते हैं उनकी स्क्रूटनी करने में हेल्प करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र द्वारा 2020 के लिए जो भूषण अवार्ड है वो किसको दिया गया है? तो 2020 का भूषण अवार्ड दिया गया है आशा भोसले जी। ये देख लीजिए, ये हैं आशा भोसले जी, जानी मानी सिंगर हैं आशा भोसले जी। 2020 का भूषण अवार्ड इनको दिया गया है। सीएम यानी चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे की अध्यक्षता में कमेटी बनी थी, उसने डिसाइड किया कि 2020 के लिए भूषण अवार्ड दिया जाएगा आशा भोसले जी को। Bhushan award mostly Maharashtra, mostly क्या मतलब महाराष्ट्र गवर्नमेंट द्वारा ही दिया जाता है। 1996 में इसकी शुरुआत हुई, 10 लाख रुपए कैश अवार्ड दिया जाता है। पहला जो भूषण अवार्ड दिया गया था वो एक राइटर थे पी एल देशपांडे, उनको दिया गया था। बाद में 2015 में लास्ट भूषण अवार्ड दिया गया था किसको? बाबा साहेब पुरंदर को। तो ये लास्ट दिया गया था 2015 में, इतने याद रखिएगा, बाबा साहब पुरंदर को। आशा भोसले जी को अवार्ड मिला 2020 के लिए। इससे पहले लता मंगेशकर जी को 1997 में भी ये अवार्ड मिल चुका है। आशा भोसले जी को 2000 में दादा साहब फाल्के अवार्ड से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया का लार्जेस्ट ट्यूलिप गार्डन जो कि टूरिस्ट और जनरल पब्लिक के लिए ओपन कर दिया गया है, आपको बताना किस इंडियन स्टेट या फिर यूटी में लोकेटेड है। तो एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन ये है जम्मू कश्मीर में। कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में। ये है ट्यूलिप गार्डन, एशिया का लार्जेस्ट ट्यूलिप गार्डन है जिसको आम पब्लिक के लिए 25 मार्च 2021 से ओपन कर दिया गया है। ये लोकेटेड कहाँ है? जम्मू कश्मीर में। जबरवान पहाड़ियाँ जो हैं, जबरवान पहाड़ियाँ वहीं पर स्थित है, डल लेक के पास में बिल्कुल स्थित है ये ट्यूलिप गार्डन, एशिया का लार्जेस्ट ट्यूलिप गार्डन जो कि जम्मू कश्मीर में है, डल लेक के पास। पहले इसका नाम था सिराज बाग। क्या नाम था? सिराज बाग। 2008 में इसका नाम उस समय के जो चीफ मिनिस्टर थे जम्मू कश्मीर के गुलाम नबी आज़ाद, उन्होंने इसका नाम कर दिया था Indira Gandhi memorial tulip garden. तो याद रखिएगा, एशिया का लार्जेस्ट ट्यूलिप गार्डन कहाँ है? जम्मू कश्मीर में, डल लेक के पास, जबरवान पहाड़ियों पर। जम्मू कश्मीर की बात करें तो 31 अक्टूबर 2019 को आर्टिकल 370 रिवोक कर दिया गया है। उसके बाद जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी बन गया है। वर्तमान में यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? मनोज सिन्हा। इसके पहले कौन थे? जीसी मुर्मू। जो वर्तमान में कौन है हमारे? कैग हैं, CAG. Next question, international day of remembrance of the victim of slavery, ये किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? तो हर वर्ष 25 मार्च को international day of remembrance of the victim of slavery ये ऑब्जर्व किया जाता है। ये देख लीजिए, हर बार की तरह इस बार भी 25 मार्च को international day of remembrance of the victim of slavery, यानी गुलामी की जंजीरों से मुक्त हुए जो लोग थे उनकी याद में मनाया जाता है 25 मार्च को ये दिवस। थीम क्या है? Ending slavery's legacy of racism, a global imperative for justice. 2008 में इसकी शुरुआत की गई थी, तब से ये हर वर्ष 25 मार्च को मनाया जाता है। देखिए 2015 में एक परमानेंट मेमोरियल बनाया गया था न्यूयॉर्क में, जिसका नाम था आर्क ऑफ रिटर्न, यानी कि वापसी की चिंगारी। तो international day of remembrance of the victim of slavery 25 March को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India transforming to a net zero emissions energy system report किसने रिलीज की है? तो India transforming to a net zero emissions energy system report ये टेरी ने रिलीज की है। किसने? टेरी ने। टेरी ने इस रिपोर्ट बनाया है कि एनर्जी जो सेक्टर है उसमें India net zero carbon emission कब तक हो जाएगा। तो टेरी ने बताया है एनर्जी सिस्टम में इंडिया 2050 तक नेट जीरो एमिशन वाली कंट्री बन जाएगा। तो नाम याद रखिएगा, India transforming to a net zero emissions energy system report TERI ने रिलीज की है, the energy and resource institute. एक डच फर्म है सेल, उसके साथ मिलकर ये रिपोर्ट रिलीज की गई है, इसमें बताया गया है 2050 तक इंडिया का जो एनर्जी सेक्टर होगा वो टोटली कार्बन न्यूट्रल होगा। एनर्जी, तो ये रिपोर्ट आपकी जारी होगी। टेरी की बात करें, the energy and resource institute 1974 में स्थापना हुई थी, न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। देखिए डायरेक्टर जनरल रिसेंटली अपॉइंट हुए हैं डॉक्टर अजय माथुर। तो रिपोर्ट का नाम याद रखिएगा, टेरी ने बताया है 2050 तक इंडिया कार्बन न्यूट्रल हो जाएगा एनर्जी सेक्टर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनधन विकास योजना, इसके लिए चैंपियन स्टेट किसको घोषित किया गया है? तो वनधन विकास योजना, इसके लिए चैंपियन स्टेट घोषित किया गया है मणिपुर को। किसको? मणिपुर को। ये है मैप में मणिपुर। वनधन विकास योजना को लागू करने में इसको चैंपियन स्टेट घोषित किया गया है। क्यों? क्योंकि बहुत कम समय में यहाँ पे 100 वनधन विकास केंद्र ओपन किए जा चुके हैं। मणिपुर में अक्टूबर 2019 में वनधन विकास स्कीम लॉन्च की गई थी, तब से लेकर अब तक 100 वनधन विकास केंद्र इसने बना दिए हैं। तो चैंपियन स्टेट घोषित हुआ है वनधन विकास योजना के तहत मणिपुर, याद रखिएगा। वनधन विकास योजना की बात करें तो ट्राइफेड द्वारा, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के तहत कार्य करती है, उसके द्वारा वनधन विकास स्कीम लॉन्च की गई थी 2018 में। इसका मेन पर्पज है ट्राइबल जो प्रोडक्ट्स होते हैं यानी माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस, उनकी ब्रांडिंग करना, मार्केटिंग करना और वैल्यू एडिशन करना। अभी तक इंडिया में 1205 वनधन विकास केंद्र बनाए जा चुके हैं, जिसके तहत 15 सेल्फ हेल्प ग्रुप्स द्वारा 300 लोगों को बेनिफिट पहुंचाया जा रहा है। तो वनधन विकास स्कीम के तहत मणिपुर चैंपियन रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2021 के लिए world summit on the information society forum, इसमें इंडिया को किसने रिप्रेजेंट किया? तो world summit on the information society forum India को रिप्रेजेंट किया है संजय धोत्रे ने। किसने? संजय धोत्रे। ये देख लीजिए, हमारे मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं for communication ministry Shri Sanjay Dhotre. इन्होंने 2021 के लिए world summit on information society forum में इंडिया को रिप्रेजेंट किया।
ये जो वर्ल्ड समिट है on the information society forum, ये वर्ल्ड की लार्जेस्ट गैदरिंग है आईसीटी फॉर डेवलपमेंट कम्युनिटीज़ की। ये डब्ल्यू एस आई एस फोरम, इसको ऑर्गेनाइज कौन करता है? तो इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन द्वारा यूनेस्को, यू एन डी पी और अंकटाड के साथ मिलकर डब्ल्यू एस आई एस फोरम को ऑर्गेनाइज किया जाता है। दो फेजेज में इसको ऑर्गेनाइज किया जाता है, जिसकी स्पॉन्सरशिप होती है यूएन के पास। 2003 में इसको पहली बार ऑर्गेनाइज किया गया था जिनेवा में, और उसके बाद 2005 में ट्यूनिस, जो कि ट्यूनिशिया की कैपिटल है, वहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया था। तो फिर से world summit on the information society forum organise किया गया है, इस बार वर्चुअल तरीके से। इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन इसको ऑर्गेनाइज करता है, तो उसकी बात कर लेते हैं। 1865 में स्थापना हुई थी। जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है और सेक्रेटरी जनरल कौन है? हाउलिन झाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, unique identification authority of India यानी यू आई डी ए आई के नए सीईओ कौन अपॉइंट हुए हैं? तो यू आई डी ए आई जो कि आधार कार्ड जारी करता है, उसके नए सीईओ अपॉइंट हुए हैं सौरभ गर्ग। कौन अपॉइंट हुए हैं? सौरभ गर्ग। ये हैं सौरभ गर्ग, ये यू आई डी ए आई के नए सीईओ अपॉइंट हुए हैं। सौरभ गर्ग 1991 बैच के आईएएस ऑफिसर हैं, ओडिशा कैडर के। सौरभ गर्ग ने किसको रिप्लेस किया है? पंकज कुमार को रिप्लेस किया है। यू आई डी ए आई की बात करें तो कांग्रेस गवर्नमेंट के टाइम पर प्लानिंग कमीशन के यानी कि योजना आयोग के अंतर्गत दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार नौ में, दो हज़ार नौ में यू आई डी ए की स्थापना की गई थी। बाद में 2016 में यू आई डी ए आई को स्टैचुरी पावर दी दी गई एक एक्ट पास करके। Ministry of electronics and information technology के तहत यह कार्य करता है और आधार एक्ट इसी के तहत पास किया गया था 2016 में। यू आई डी ए आई जो है आधार एक्ट को लागू करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है, प्रोडक्ट्स के लिए मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, उसमें हाई टेक्नोलॉजीज एरिया के लिए एक एम्पावर कमेटी बनाई गई है। आपको बताना उसके अध्यक्ष कौन होंगे? तो Piyush Goyal high empowered committee के अध्यक्ष होंगे, जो कि मैन्युफैक्चरिंग एरिया में टेक्नोलॉजीज को इन्हेंस करने पर सजेशन देगा। ये देख लीजिए Piyush Goyal. Recently central government यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा एक एम्पावर्ड कमेटी बनाई गई है ताकि मैन्युफैक्चरिंग जो होती है प्रोडक्ट्स की, उसमें हाई टेक्नोलॉजी को इन्हेंस करने के लिए डिस्कशन किया सके। तो पीयूष गोयल उस कमेटी के अध्यक्ष होंगे। 10 मेंबर की ये कमेटी होगी जिसको हेड करेंगे पीयूष गोयल। ये committee department for promotion of industries and internal trade के तहत कार्य करेगी और आपको पता ही है डी पी आई आई टी जो है मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के तहत कार्य करता है और उसके मिनिस्टर कौन है? पीयूष गोयल। तो याद रखिएगा, प्रोडक्ट्स की मैन्युफैक्चरिंग में टेक्नोलॉजी को इन्हांस करने के लिए एक 10 मेंबर कमेटी बनाई गई है जिसके हेड हैं पीयूष गोयल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, national highway authority of India ये अगले कितने वर्षों में वे साइड एमिनिटीज़ को डेवलप करेगा? तो world class way side amenities को डेवलप करेगा 5 वर्षों में।
ये देख लीजिए, National Highway Authority of India ने कहा है कि अगले 5 वर्षों में इंडिया के 22 राज्यों की 600 लोकेशन पर वे साइड एमिनिटीज़ को डेवलप किया जाएगा। वे साइड एमिनिटीज़ मतलब जो हमारा हाईवे होता है उसके दोनों तरफ बेहतरीन वर्ल्ड क्लास फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाएंगी एनएचएआई द्वारा अगले 5 वर्षों में 600 लोकेशन पर 22 राज्यों में। याद रखिएगा, अभी क्या है, 2021-22 के लिए 130 जो है टारगेट की गई हैं, बाद में नेक्स्ट टाइम 120 और की जाएंगी। इस तरह से 600 एमिनिटीज़ को डेवलप किया जाएगा 600 लोकेशन पर। ये देख लीजिए, ये जो वे साइड एमिनिटीज़ होंगी ये हर 30 से लेकर 50 किलोमीटर पर अवेलेबल होंगी हाईवे और एक्सप्रेस वे पर। तो अगले 5 वर्षों में world class way side amenities कौन डेवलप करेगा? NHAI, National Highway Authority of India, जिसकी स्थापना हुई थी 1988 में। हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में और चेयरपर्सन कौन है? सुखबीर सिंह संधू। नेक्स्ट क्वेश्चन है फास्टैग। देखिए एनएचएआई फास्टैग को लागू करता है। आपको बताना है एनएचएआई द्वारा फास्टैग कब रोल आउट किए गए थे? तो 2016 में फास्टैग को इंट्रोड्यूस किया गया था। चर्चा में इसलिए है क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कहा है कि कुछ समय बाद जितने भी टोल कलेक्शन सिस्टम होंगे वो जीपीएस बेस्ड होंगे, GPS based toll collection system होंगे जो कि फास्टैग द्वारा ही लिए जाएंगे। अभी रिसेंट मंथ में दिल्ली मुंबई हाईवे पर जितने भी टोल कलेक्शन प्रणाली होंगी, सिस्टम्स होंगे, वो टोटली फास्टैग से चलेंगे। ये देख लीजिए, अभी तक इंडिया में जो फास्टैग से टोल कलेक्शन होता है वो 93% होता है, यानी कि सिर्फ 7% रह गया है जो कैश से होता है। अदरवाइज सारा का सारा टोल आपका फास्टैग से आने लगा है। फास्टैग की बात करें 2016 में इसको रोल आउट किया गया था। उसके बाद 1 दिसंबर 2017 से इसको मैंडेटरी कर दिया गया था सभी नई कार में। अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसको बार बार मैंडेटरी कर रही है, लेकिन अभी वो हो नहीं पा रहा है। लेकिन सभी गो-, नई कार में 1 दिसंबर 2017 से फास्टैग मैंडेटरी है। फास्टैग 5 वर्षों के लिए वैलिड होता है, 7 अलग-अलग कलर्स में आता है। ये आप कलर पढ़ सकते हैं, लेकिन आपको सिर्फ ये पूछा जाएगा कितने कलर्स में आता है फास्टैग। 5 वर्षों के लिए वैलिड होता है, 7 कलर्स में आता है और पर्टिकुलर व्हीकल्स के लिए अलग-अलग कैटेगरी में असाइन किया जाता है इसको। ये आज की वीडियो से क्वेश्चन है। आई होप कि आप इन दोनों का जवाब दे पाएंगे। जल्द ही मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, good bye and जय हिंद।